नमस्कार किसान साथियों, आज हम बात करने वाले हैं सब्जियों की नर्सरियों के नर्सरी के बारे में कि सितंबर माह में कौन-कौन सी सब्जी की नर्सरी तैयार होती है और इसकी किस तरह से नर्सरी तैयार की जाती है। चाहे कितनी भी बारिश क्यों ना हो, लेकिन हमारी नर्सरी को कोई इफ़ेक्ट ना पड़े, अच्छे से हमारी नर्सरी तैयार हो जाए और जैसे ही बारिश भागे, हमें मौका मिले, बतर मिलती है तो हम इसको अपने खेतों में आसानी से लगा सकें। तो दोस्तों चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं फटाफट। सबसे पहला क्वेश्चन दोस्तों, जब भी आप नर्सरी लगाते हैं तो आपको क्या करना होगा कि नर्सरी अगर तैयार करने से पहले आप इस तरह से, ये नेट है, सितंबर माह में अगर तैयार करते हैं तो ये नेट है, आपको इस तरह से नेट की ऊंचाई कम से कम लगभग बीच की जो हमने तीन तरह से बांधी हुई है, तो बीच की जो है वो छः फीट पे लेना है, आजू बाजू की पाँच फुट पे लेना है ऊंचाइयों पे, ताकि दोस्तों इसको ऐसा रहे लगेगा कि बाजू से धूप भी आ सके और ज़्यादा धूप भी ना लगे। धूप इसको लगना चाहिए, मतलब लपट भी ना लगे इसको, मतलब नेट की जो गर्मी होती है वो गर्मी ना मिले, इसमें हवा भी प्रवेश हो जाए और धूप भी आजू बाजू से प्रवेश चले जाए। तो दोस्तों नहीं तो अगर धूप प्रवेश नहीं हुई इसके अंदर तो रोपा ऐसा चलेगा, कैसे टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा, लंबा पड़ जाएगा और कड़क पौधा नहीं रहेगा। और अभी आप देख सकते हैं कि इनका पौधा कितना अच्छा है, जो कि सितंबर माह में इस तरह का नहीं होता है। सितंबर माह में ऐसा डंडी का टाइप चलता है, जो कि हम अभी दिखाएंगे आपको किस तरह से चलता है। जहाँ पर कोई पेड़ होगा ऐसा जो कि लंबा पड़ा होगा और ऐसा पेड़ ऐसा नीचे झुक के ऐसा फिर उठता है, ये ऐसा इन पेड़ों की इन पेड़ों की तरह कि सीधा लंबा हो जाता है, पेड़ मोटा नहीं होता है, ऐसा हो जाता है। तो दोस्तों आपको सबसे पहले ये इस तरह का ये बांध लेना जहाँ पे आप नर्सरी लगाना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है कि जहाँ पे आप नर्सरी बो रहे हो वहाँ पर चारों तरफ से पानी की निकासी निकाल दीजिए, मतलब उसमें कहीं का भी ऊपर का पानी चाहे आजू बाजू का पानी उसके अंदर नहीं घुसना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा पानी हो जाएगा तो रोपा मरने की संभावना रहेगी नर्सरी की, ठीक है। तो आपको जैसे कि हमने इस तरह से यहाँ से बाजू से ये मेड़ बांध के रखी है और ये बाजू से नाली दे दे के रखी है ताकि जो अंदर पानी ऊपर का आएगा या बाजू का जाएगा वो अंदर नहीं जाना चाहिए, रोपा के अंदर बाजू से निकल जाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जैसे कि बैगन का रोपा है कांटे वाले भट्टे का, जो कि ये भी हमारा बढ़िया है, शानदार। और आजू बाजू से आपको चारों तरफ से ऐसा इस तरह से वो उस साइड से बंधी है, चारों तरफ से आपको मेरबंदी कर लेना है ताकि उसके अंदर पानी ना घुसे बाहर का। और एक साइड से जिधर साइड से आपकी उतार है उधर से खोल दीजिए ताकि अगर पानी गिरता भी है तो पानी भरना नहीं चाहिए, बाहर निकल जाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन आएगा कि अब नर्सरी तैयार कैसे करना है। तो आपको दोस्तों जो भी आप नर्सरी बोते हैं, आप चाहे अभी बो या बारिश के लगभग तक बोइए, अक्टूबर में भी बोइए, तो आपको क्या करना क्या है, अधिकतम जब तक ठंडी नहीं गिरती तब तक कीट का प्रकोप ज़्यादा रहता है। तो आपको क्या करना होगा, जो भी आपके पास कीटनाशक दवाई अवेलेबल है उसमें आप दाने को मोह लीजिए, मतलब भिगो लीजिए दाने को। इसको बोलते हैं बीज उपचार। बीज उपचार तो नहीं बोलते क्योंकि बीज उपचार मतलब जल्दी से उगना, लेकिन दोस्तों ये इससे मतलब ये जल्दी तो नहीं उगाता है, लेकिन इससे दोस्तों बीजे को जो है कोई भी कीट वगैरह खाते नहीं है, ताकि और जब उगते भी है तो ये स्वस्थ रहते हैं। इनमें दवाई की ज़रूरत कम पड़ती है क्योंकि ये जहरीलापन शुरू से ही लेके आता है ज़मीन के अंदर से। ठीक है दोस्तों, अब अगला क्वेश्चन आपको क्या करना होगा दोस्तों, ये मेरबंदी भी हो गई हमारी, बीज उपचार का विधि भी हो गई है। उसके बाद आपको लग रहा होगा कि दोस्तों ये इसमें चारा दिख रहा है, कुछ चारा दिख रहा है, तो दोस्तों ये चारे को हम नहीं उखाड़ेंगे, क्यों, जब बतर मिलती तब उखाड़ते हैं। अभी पानी गिर रहा है हमारे यहाँ पे, तो पानी गिर रहा है इसकी वजह से हम नहीं उखाड़ेंगे क्योंकि इसमें गड्ढा पड़ जाएगा। जब सूखी ज़मीन रहेगी तब हम उखाड़ेंगे, तो ये जैसे हम इसको उखाड़ेंगे तो इसमें मिट्टी निकल जाएगी। तो दोस्तों मिट्टी निकल जाएगी, जैसे यहाँ पे इसने गड्ढा कर दिया है, तो जब ये मिट्टी निकल जाएगी तो यहाँ पे पानी भर जाएगा, तो यहाँ पे रोपा मरने की संभावना होती है। ठीक है, तो दोस्तों रोपा को थोड़ी पतला डालिए ताकि हवा भी लग सके। देखिए ज़्यादा जहाँ पे घना हो जाता है वहाँ पे पेड़ कमज़ोर हो जाते हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा है, शानदार। और दोस्तों नेट बांधने का कारण, चाहे कितनी भी तेज़ बारिश क्यों ना हो, लेकिन नेट इसलिए बांधी जाती है और इतनी ऊंचाई पे इसलिए बांधी जाती है और ऐसे झोल टाइप के इसलिए बांधी जाती है ताकि इसके अंदर जो वर्षा का पानी होता है वो सीधा प्रवेश ना करके इस पर रुके, उसके बाद धीरे से टपकेगा, जम के पानी नहीं टपकेगा, ताकि इसकी पत्तियों पर भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। इसलिए हम ऊपर नेट बाँध देते हैं। और दोस्तों हम आपको अपना यह है दोस्तों हमारा अगला रोप, जो कि दोस्तों ये भी फूल गोभी का है। और दोस्तों इसमें हमने कोई भी किसी तरह की नेटबंदी वगैरह नहीं की है क्योंकि अभी बारिश भागने को तैयार हो चुकी है और वो रोपा हमारा लगने के लिए तैयार है, तो हम उसमें नेट की व्यवस्था की थी। लेकिन इसमें अभी दोस्तों अब आपको नेट की व्यवस्था करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब सिर्फ आपको खेत में बोना है, बस आजू बाजू से मेरबंदी करना है पानी निकासी के लिए कि अभी भी अगर बारिश होती है तो वो रोपा के अंदर ना घुसे। आप देख सकते हैं ये रोपा भी कितना अच्छा शानदार है। ठीक है दोस्तों, अब हम अगला और दिखाएंगे। ये है दोस्तों हमारी अगली नर्सरी, जो कि दोस्तों अभी बार ये भी हमारी छोटी नर्सरी है। ये टमाटर का रोप है दोस्तों, ये देखिए कितना अच्छा होगा ये भी। उसके बाद दोस्तों फिर ये बाजू से पत्ता गोभी का है। दोस्तों हमने अलग अलग जगह पे डाल के रखा हुआ है, आप देख सकते हैं कितनी सारी जगह है। ये देखिए अलग अलग जगह पे डाल के इसलिए रखा है दोस्तों ताकि अगर रोपा में कहीं रोग आता है तो एक साथ पूरा का पूरा नहीं मरेगा। ये दोस्तों ये उग रहा है, अभी छोटा है, ये बैगन का है, भरते वाले का। दोस्तों ये फिर भट्टे काटने वाले का है।
आप देख रहे हैं India ki jan kisan में। दोस्तों आपको रोपा की देखरेख कैसे करनी है, अब अगला हमारा क्वेश्चन आता है कि रोपा की इसकी देखरेख कैसे करें। जब भी आप खेत आते हैं, आपने खेत में बोया हो या घर पे बोए बोया है, तो आपको सुबह उठते ही सबसे पहले आपको रोग की देखरेख करने के लिए आपको सुबह उठते ही सबसे पहले आप अपनी नर्सरी के पास जाए, या मतलब अगर सुबह नहीं भी जाते हैं तो आपको जब भी टाइम मिलता है प्रत्येक दिन नर्सरी नर्सरी के पास जाए और उसको देखे कि इसमें कोई रोग तो नहीं आ रहा है, कहीं मर तो नहीं रहा है। अगर इसमें कोई रोग आता है तो इसमें आपको पंप से स्प्रे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमने अपने वीडियो पे पहले डाल चुका है चैनल पे कि एक मिनी पंप ले लीजिए, जिसको बोलते हैं फुसफुस, जो कि अगर आप ठाकुर वगैरह नाई वगैरह की दुकान पे जाते होंगे तो वहाँ पे देखा होगा हेयर सैलून की दुकान पे कि वो फुसफुस वाला आता है, जिससे कि पानी फेंकते हैं हमारे बालों पर। दोस्तों उससे स्प्रे करना है, उसमें दवाई की मात्रा एक लीटर का होता है, चालीस पचास रुपये का आता है, और उसमें दवाई की मात्रा कितनी लेनी है तो एक लीटर में आपको आप जो भी दवाई लेते हैं, अगर आप एस सी और ई एस सी फॉर्मेट में अगर लेते हैं या फिर या फिर कोई भी हल्की फुल्की कीटनाशक लीजिए तो उसको एक लीटर में आधा एम एल दवाई डालिए। ज़्यादा तेज़ मत डालना दोस्तों, आधा एम एल दवाई दवाई डालिए। दवाई की मात्रा हल्की फुल्की होना चाहिए, या फिर आधे से एक एम एल डाल सकते हैं बस, उससे ज़्यादा नहीं। ऐसा नहीं कि आप उसको दो एम एल डाल दीजिए, पाँच एम एल डाल दीजिए, सिर्फ आधा से एक एम एल आपको दवाई डालना है। और अगर इसका विस्तार पूर्वक वीडियो देखना है तो दोस्तों आपको हमारे चैनल पे जाइए और कहाँ पे हमने स्प्रे किया, स्प्रे करने वाला वीडियो बनाया हुआ है उसको देखिए, वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि मिनी पंप में कितनी दवाई डाली जाती है और संपूर्ण जानकारी के साथ में। ठीक है दोस्तों, स्प्रे करते हुए तो आपको इस तरह से अपनी देख नर्सरी की देखरेख भी करनी है। डेली प्रतिदिन देखिए दोस्तों कि इसमें कोई रोग तो नहीं आ रहा है, कोई पेड़ मर तो नहीं रहे हैं, क्योंकि अगर आप चार दिन नहीं देखेंगे, चार दिन के बाद जाएंगे, अगर आपने देख रेख नहीं की है तो आपको पता नहीं चल पाएगा, आपकी नर्सरी पे नुकसान हो जाएगा और नर्सरी मर जाएगी। क्योंकि जब तक आप चार दिन में जाएंगे तब तक अगर कोई रोग आया है तो चार दिन में आपकी नर्सरी को खाली कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हमारा वीडियो का अंत होता है। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी अच्छी लगी हो, तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम आपको ऐसी ही जानकारी देते रहेंगे khetibadi संबंधित, पशुपालन संबंधित, जो कि दोस्तों किसान को साथ-साथ करना चाहिए। अगर आप किसान हैं तो आपके पास पशुपालन होना ही चाहिए, क्योंकि दोस्तों पशुपालन अगर होगा तो आप इससे उर्वरक शक्ति बढ़ा सकते हैं अपने खेतों की, मतलब कि आप कंपोस्ट खाद तैयार कर सकते हैं, गोबर खाद तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत सारी ऑर्गेनिक दवाई बना सकते हैं अगर आप पशुपालन करते हैं साथ में। तो इसके लिए आपको हमारे चैनल से जुड़ना होगा और जानकारी प्राप्त करती रहेगी, मिलते रहेगी आपको समय-समय पर। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना है और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए सब्सक्राइब करने के साथ में, ताकि आपको हमारे हर वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचते रहे। Thank you, video देखने के लिए धन्यवाद।